आज हम लोग आपकी कक्षा दस के हिंदी विषय में पाठ है हिमालय से, जिसकी की रचना कवयित्री महादेवी वर्मा जी ने की है। आज हम लोग इस पाठ के इस पद्यांश का संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या, काव्य सौंदर्य और इस पद्यांश पर आधारित आपकी बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाने वाले संभावित प्रश्नों को भी हल करना सीखेंगे। देखिए, वैसे तो मैंने सभी पद्यांशों की व्याख्या अपने चैनल पर अपलोड कर दी है। यदि आप उनको देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पर जा कर के बहुत ही आसानी से देख सकते हैं। लेकिन आज हम लोग फिर से एक बार इस पद्यांश को लेकर के इसको हल करना तो सीखेंगे ही सीखेंगे, इसके अलावा भी बहुत सारी बातें हैं जिस पर हम लोग आज चर्चा करेंगे। एक बात और देखिए, मेरा एक दूसरा भी चैनल है, उसका नाम है टेन बोर्ड, और वहाँ पर मैंने गद्यांश पर आधारित प्रश्नों को हल करना सिखाया है। देखिए, आपके हिंदी में जो गद्यांश हैं वहाँ पर मैंने हल करना सिखाया है। साथ ही साथ मैंने वहाँ पर आपके हिंदी में जो अनिवार्य संस्कृत है उसमें जितने भी पाठ हैं उन सभी पाठों का अनुवाद करना, ओ एम आर में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों को और पत्र और प्रार्थना पत्र आप कैसे लिखेंगे ये भी मैंने सिखाया है। इसके अलावा भी बहुत सारी बातें हैं, तो एक बार आप उस चैनल पर भी जाइए और उस चैनल की प्लेलिस्ट पर जा कर के इन सभी चीज़ों को देख सकते हैं। और यदि अच्छा लगे, समझ में आए तो उस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग इस पद्यांश को हल करना सीखते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं अपनी आदत के अनुसार इस पद्यांश में जितने भी शब्द आए हुए हैं इन सभी शब्दों का सरल अर्थ बताऊंगा, फिर उसके बाद हम लोग इसकी सभी चीज़ों को सीखेंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम लोग इन सभी शब्दों का सरल अर्थ जान लेते हैं। नभ में, नभ में माने आकाश में, नभ में माने आकाश में। गर्वित, गर्वित माने गर्व से या स्वाभिमान से, कोई एक कह के आप अनुवाद कर सकते हैं। झुकता न, झुकता न माने झुकता नहीं है, झुकता नहीं है। शीश, शीश माने सिर, शीश माने सिर। पर, पर माने किंतु या परंतु, दोनों होता है, कोई भी एक बोल सकते हैं। अंक, अंक माने गोद, अंक माने गोद, जो हम लोग अपनी गोद में बच्चा खिलाते हैं वही गोद, ठीक है। वैसे अंक माने गिनती भी होती है, लेकिन अंक माने यहाँ पर गोद है, ठीक है।
लिए है, लिए है मतलब धारण किए हुए है, लिए है मतलब धारण किए हुए है। वैसे तो आप लिए है भी कह सकते हैं, लेकिन ज़्यादा अच्छा रहेगा हम लोग कह लें कि धारण किए हुए हो। दीन, दीन माने तुच्छ, तुच्छ। देखिए तुच्छ का मतलब होता है बेकार, जिसकी जिसकी कोई कीमत ना हो, तुच्छ, ठीक है। क्षार, देखिए क्षार माने मिट्टी होता है, धूल होता है, राख होता है। तो यहाँ पर हम लोग क्षार माने मिट्टी कहेंगे और कोष्ठक में हम लोग धूल भी कर देंगे तो दोनों हो जाएगा और राख वाले को छोड़ देंगे, ठीक है। मन गल जाता, देखिए मन गल जाता मतलब मन पिघल जाता है, गलना मतलब पिघलना होता है, तो मन पिघल जाता है। नत माने झुका हुआ, नत माने झुका हुआ। विश्व देख, विश्व देख मतलब संसार को देख कर, संसार को देख कर। तन, तन माने शरीर, तन माने शरीर। सह मतलब सहन कर लेता, लेता सरल है, सहन कर लेता है। तो पूरे को एक साथ यदि कहेंगे तन सह लेता है तो हो जाएगा शरीर सहन कर लेता है, शरीर सहन कर लेता है। कुलिश, कुलिश माने कठोर, कुलिश माने कठोर। भार, देखिए भार भी आप कह सकते हैं, आघात भी कह सकते हैं, ठीक है, आघात। कितने प्रश्नवाचक शब्द है, सरल ही है, कोई दिक्कत नहीं है। मृदु माने कोमल, मृदु माने कोमल। कितने सरल है, पहले भी आ चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। कठिन, कठिन का मतलब भी कठोर, कठिन माने भी कठोर। प्राण, प्राण को हम लोग हृदय कह लेंगे, प्राण आत्मा हृदय, तो हृदय कह लेंगे, ठीक है। तो सभी शब्दों का सरल अर्थ हो गया। चलिए अब हम लोगों को इसकी व्याख्या सीखनी है, लेकिन इसकी व्याख्या को सीखने से पहले हम लोग थोड़ा सा इसका संदर्भ और प्रसंग लिख लेते हैं, फिर उसके बाद व्याख्या को सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग संदर्भ लिखते हैं। तो आप संदर्भ हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित हिमालय से शीर्षक से उद्धृत है। इसकी रचना कवयित्री महादेवी वर्मा जी ने की है। यह पद्यांश उनके प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ सांध्य गीत से लिया गया है। पूर्ण विराम लगा देंगे और संदर्भ पूरा हो जाएगा। चलिए अब प्रसंग लिख लेते हैं। देखिए प्रसंग कई प्रकार से लिखा जा सकता है, लेकिन हम लोग जो पद्यांश की मुख्य बात होती है उसी को प्रसंग बना लेते हैं। वैसे कई वर्षों से जो प्रसंग है वो पूछा नहीं गया है, लेकिन सीख लेने में कोई बुराई नहीं है। तो चलिए हम लोग प्रसंग लिखते हैं। तो आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में कवयित्री महादेवी वर्मा जी ने हिमालय के गुणों का वर्णन किया है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका प्रसंग भी पूरा हो जाएगा।
चलिए अब हम लोग इसकी व्याख्या सीखते हैं। तो देखिए, पद्यांश की व्याख्या करते समय बहुत सारी बातें हम लोग अपनी तरफ से भी जोड़ते हैं। व्याख्या अच्छा लगने के लिए बहुत सारी बातें हम लोग अपनी तरफ से जोड़ते हैं। जब हमको लगता है कि यहाँ ये चीज़ जोड़ दें तो हमारा वाक्य अच्छा बनेगा तो हम लोग जोड़ लेते हैं। इतना थोड़ा आपको ध्यान देना है। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग व्याख्या हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और व्याख्या अच्छी लगे इसके लिए थोड़ा सा अपनी तरफ से जोड़ करके लिखेंगे। क्या लिखेंगे, ध्यान से सुनिए। प्रस्तुत पद्यांश में कवयित्री महादेवी वर्मा जी पर्वतराज हिमालय के गुणों की प्रशंसा करती हुई कहती हैं कि हे पर्वतराज हिमालय। अब आ जाइए पद्यांश पर। हे पर्वतराज हिमालय, आकाश में, नभ में, आकाश में स्वाभिमान से उठा हुआ, गर्वित स्वाभिमान से उठा हुआ, आकाश में स्वाभिमान से उठा हुआ तुम्हारा सिर, शीश तुम्हारा सिर किसी के भी आगे, अब देखिए इतना अपने से जोड़ रहा हूँ, किसी के भी आगे झुकता नहीं है, झुकता नहीं है। किंतु, पर, किंतु, फिर थोड़ा सा अपने से जोड़िए, किंतु तुम इतने दयालु हो कि, किंतु तुम इतने दयालु हो कि अपनी गोद में, अंक माने गोद, अपनी गोद में तुच्छ मिट्टी, कोष्ठक में लिखेंगे धूल, तुच्छ मिट्टी को भी, यहाँ क्षार है, तुच्छ मिट्टी क्षार को भी धारण किए हुए हो, लिए हुए हो, धारण किए हुए हो, और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए आगे देखिए, फिर थोड़ा सा जोड़िए तुम्हारा, इतना जोड़ लीजिए, तुम्हारा मन, तुम्हारा मन इतना कोमल है कि, तुम्हारा मन इतना कोमल है कि संसार को, विश्व संसार को अपने सामने, अपने सामने झुका हुआ, नत झुका हुआ, अपने सामने झुका हुआ देख करके पिघल जाता है, गल जाता है, पिघल जाता है। फिर अपने से जोड़िए, पिघल जाता है और नदियों के रूप में प्रवाहित होने लगता है, और नदियों के रूप में प्रवाहित होने लगता है। यहाँ पर मेरी बात थोड़ा सा सुन लीजिए। देखिए, कवयित्री की कल्पना है, उन्होंने पर्वत का मानवीकरण कर दिया है, उसको मनुष्य मान लिया है। कहती हैं कि हे पर्वतराज हिमालय, जब तुम संसार को अपने सामने झुका हुआ देखते हो तो तुम रोने लगते हो और जो तुम्हारे आंसू हैं वो नदी के रूप में प्रवाहित होने लगते हैं। आपको पता है कि हिमालय से बर्फ पिघलती है तो नदी के रूप में बहती है। तो कवयित्री कल्पना कहती है कि तुम लोगों को झुका हुआ देख करके जब पिघल जाते हो, रोते हो, तो नदी के रूप में बहने लगते हैं। ठीक है, आंसू तुम्हारे, भाव यही है। लेकिन शब्द क्या कहते हैं एक बार फिर से देखिए। तो शब्द कहते हैं, तुम्हारा मन इतना कोमल है कि संसार को अपने सामने झुका हुआ देख करके पिघल जाता है और नदियों के रूप में प्रवाहित होने लगता है।
आगे देखिए, तुम्हारा शरीर, तुम्हारा शरीर, तन शरीर, तुम्हारा शरीर वज्र से भी कठोर, कुलिश कठोर, वज्र से भी कठोर आघात को, भार को सहन कर लेता है, सह लेता है, सहन कर लेता है। तुम्हारा शरीर वज्र से भी कठोर आघात को सहन कर लेता है। ठीक है, आगे देखिए, हे पर्वतराज हिमालय, इतना जोड़ लीजिए, हे पर्वतराज हिमालय, इस प्रकार से, इस प्रकार से तुम्हारा हृदय, प्राण तुम्हारा हृदय, इस प्रकार से तुम्हारा हृदय कितना कोमल है, कितने मृदु, कितने, कितना कोमल है, और तुम्हारा शरीर कितना कठोर है, कितना कठोर है। और आपका, आपकी व्याख्या हो जाएगी। चलिए फिर से पूरी व्याख्या मैं आपको एक बार बोलता हूँ, आप ध्यान से देखिए। तो देखिए हो जाएगा, मैंने कहा था पहले थोड़ा सा जोड़ेंगे, फिर से सुनिए। प्रस्तुत पद्यांश में कवयित्री महादेवी वर्मा जी पर्वतराज हिमालय के गुणों की प्रशंसा करती हुई कहती हैं कि हे पर्वतराज हिमालय, लाइन पर आ जाइए। हे पर्वतराज हिमालय, आकाश में स्वाभिमान से उठा हुआ तुम्हारा सिर किसी के भी सामने झुकता नहीं है, किंतु तुम, किंतु तुम इतने दयालु हो कि अपनी गोद में दी तुच्छ तुच्छ मिट्टी धूल को भी धारण किए हुए हो। तुम्हारा मन, तुम्हारा मन इतना कोमल है कि संसार को अपने सामने झुका हुआ देख करके पिघल जाता है और नदियों के रूप में प्रवाहित होने लगता है। तुम्हारा शरीर, तुम्हारा शरीर वज्र के समान कठोर आघात को भी सहन कर लेता है। हे हिमालय पर्वत, तुम्हारे हृदय, तुम्हारा हृदय, तुम्हारे प्राण, तुम्हारा हृदय कितना कोमल है और तुम्हारा शरीर कितना, कितना कठोर है। और आपका, आपकी जो व्याख्या है वो पूरी हो जाएगी। चलिए अब हम लोग थोड़ा सा इसका काव्य सौंदर्य भी देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग इस पद्यांश पर आधारित आपकी बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाने वाले संभावित प्रश्नों को भी हल करना सीखेंगे। ठीक है, तो चलिए पहले हम लोग थोड़ा सा काव्य सौंदर्य देख लेते हैं। देखिए, यदि इस पद्यांश में रस की बात करें तो इसमें शांत रस है। यदि छंद देखा जाए तो ये छंद अतुकांत मुक्तक है। आप चाहें तो केवल मुक्तक भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए, यदि अलंकार देखा जाए तो इस पद्यांश में अनुप्रास, मानवीकरण और विरोधाभास ये तीन महत्वपूर्ण अलंकार दिखाई देते हैं।
देखिए, काव्य सौंदर्य में यदि सबसे महत्वपूर्ण कोई चीज़ है तो वो अलंकार है। अलंकार आपके पेपर में बहुत पूछा जाता है कि इस पद्यांश में कौन सा अलंकार है, ठीक है। तो जब भी कोई पद्यांश आप पढ़िए, उसकी व्याख्या को सीखिए, तो अलंकार जरूर जान लीजिए, चाहे जहाँ से जानिए, लेकिन अलंकार को देख लीजिए कि उस कविता में, उस कविता की लाइन में कौन से अलंकार हैं। तो चलिए हम लोग यहाँ पर इस पद्यांश में देखते हैं कि ये तीनों अलंकार कहाँ पर हैं, हम कैसे पहचानेंगे। तो देखिए, जब आप यहाँ देखते हैं गर्वित झुकता, तो देखिए इस शब्द के अंत में त है और इस शब्द के अंत में भी त है, ठीक है, तो अनुप्रास अलंकार। यहाँ पर देखिए जाता नत, यहाँ भी अंत में त है और यहाँ भी त है। ध्यान दीजिए, देखिए हमको मात्रा से नहीं देखना है कि यहाँ आ की मात्रा लगी है कि ई की मात्रा लगी है, हमको केवल वर्ण देखना है, त त मिल रहा है अंत अंत में, तो अनुप्रास अलंकार दो हो गया। अब देखिए तीसरा है कितने कठिन, यहाँ भी पहले क है और यहाँ भी पहले क है, यहाँ पर भी अनुप्रास अलंकार है। यहाँ पर थोड़ी सी मेरी बात समझिए, देखिए किसी शब्द के अगल बगल शब्द होने चाहिए। अब एक यहाँ पर मिलाइए, एक यहाँ पर मिलाइए, नहीं, जो अगल बगल शब्द हैं उन्हीं में मिलाना है। तो ध्यान से बात सुनिए, यदि अंत अंत में मिल रहा है तो भी अनुप्रास अलंकार, यदि पहला पहला मिल रहा है तब भी अनुप्रास अलंकार, ठीक है, एक हो गया। अब देखिए दूसरा है मानवीकरण अलंकार। देखिए जहाँ पर कोई चीज़ मनुष्य न हो, मानव न हो, लेकिन उसको ऐसे व्यक्त किया जाए, ऐसे बताया जाए कि जैसे वो मनुष्य है, तो मानवीकरण अलंकार। अब यहाँ हिमालय है, हिमालय पर्वत है, पहाड़ है, न तो वो रो सकता है, न न मतलब कठिन हो सकता है, न कोमल हो सकता है, लेकिन कवित्री की ये कल्पना है, सुंदर सी कल्पना की है कवित्री ने कि ये जो हिमालय पर्वत है वो मनुष्यों की तरह स्वाभिमान से अपने सिर को झुकाता नहीं है, वो दीन मिट्टी को अपनी गोद में लिए है, वो संसार को झुका हुआ देख करके पिघल जाता है, रोने लगता है, वो कठिन भार को सह लेता है, है ना, उसके, उसका हृदय कोमल है और उसके, उसका शरीर कठोर है। ये सारे गुण जो है मनुष्य के हिमालय पर्वत में बताए गए हैं, तो मानवीकरण अलंकार, ठीक है। तो आ, दो हो गया। अब तीसरा था विरोधाभास। देखिए विरोधाभास, देखिए अब यहाँ पर कहा जा रहा है कि हिमालय पर्वत का जो हृदय है वो बहुत ही कोमल है और उसका शरीर बहुत ही कठोर है, तो कोमल भी और कठोर भी तो एक दूसरे के विरोधी शब्द हैं, तो यहाँ पर विरोधाभास अलंकार है। कठिन और कोमल, कोमल कठिन विरोधाभास, ठीक है, तो अलंकार हो गया। चलिए आगे देख लेते हैं। यदि हम लोग इसमें भाषा की बात करें तो इस पद्यांश की जो भाषा है वो खड़ी बोली है और शैली इसकी चित्रात्मक और भावात्मक दोनों है। काव्य सौंदर्य हो गया। चलिए अब हम लोग इस पर आधारित पूछे जाने वाले प्रश्नों को हल करना सीखते हैं।
तो देखिए, आपके बोर्ड के पेपर में तीन ही प्रश्न आएगा, तीन से ज़्यादा कभी भी नहीं आ सकता। देखिए, पेपर के कुछ निश्चित नियम होते हैं, पेपर उसको नहीं तोड़ सकता। तो तीन प्रश्नों का नियम है, तीन ही प्रश्न आएगा। लेकिन तीन प्रश्न कौन सा आएगा ना तो मैं जानता हूँ ना तो आप जानते हैं। तो ऐसे में मैंने ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को लिया है कि कोई भी तीन आएगा तो आप लिख लेंगे। हाँ, ये शब्द आ, ये प्रश्न आता ही आता है, अब तक तो हमेशा आया है, ठीक है, व्याख्या वाला। तो हम लोग सभी प्रश्नों का उत्तर जान लेते हैं, हमारे पेपर में जो भी आएगा हम तीन लिख देंगे, ठीक है। तो देखिए, पहला प्रश्न है, प्रस्तुत पद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो देखिए, संदर्भ मैंने आपको सबसे पहले बताया था, लेकिन लिखेंगे कैसे, चलिए देख लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आप प्रश्नोत्तर नंबर डालेंगे। देखिए, मैंने यहाँ पर प्रश्नोत्तर नंबर इसलिए नहीं डाला है क्योंकि यहाँ पर दो नंबर होते हैं। देखिए, जब पेपर को दो खंड में बांटता है तो 20 ओ एम आर सीट के होते हैं, उसके बाद इसको एक फिर से डाल देता है। लेकिन कभी-कभी ओ एम आर के जो 20 प्रश्न होते हैं उसके बाद इसको 21 बना लेता है। तो आप पेपर में देखिए कि 21 है कि एक है, यहाँ पर वही डालिए। यहाँ पर मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनिए। देखिए, जब यहाँ पर आप प्रश्न उत्तर नंबर गलत गलत डालते हैं और यहाँ पर लिखते कुछ हैं, प्रश्न नंबर उत्तर नंबर कुछ डाला और यहाँ पर लिखा कुछ, तो ऐसे में टीचर को बहुत दिक्कत होती है। फिर उसको खोजना पड़ता है कि किस प्रश्न का उत्तर बच्चे ने लिखा है, है ना। ऐसे में उसको थोड़ा सा झुंझलाहट होती है, क्रोध आता है। क्यों जानते हैं? क्योंकि जितने भी प्रश्न होते हैं इनका नंबर कॉपी पर एक निश्चित स्थान पर लिखा जाता है, उसके आगे पीछे हम नहीं लिख सकते हैं। ऐसे में फिर हमको बड़े ध्यान से देखना पड़ता है, क्योंकि हमें हमारी जिम्मेदारी है कि बच्चे ने भले गलत लिखा है, हम ढूंढें कि किसका उत्तर है और ढूंढ के हम लोग लिखते हैं, लेकिन समय का नुकसान होता है और थोड़ा सा दिक्कत होती है। तो कोशिश कीजिए कि ये प्रश्न उत्तर नंबर कभी भी गलत ना होने पाए, ठीक है। तो चलिए, हम लोगों ने प्रश्न उत्तर नंबर देखा कि हमारे पेपर में क्या है और हमने डाल लिया। अब अगला देखिए, उसके बाद हम संकेत डालेंगे। देखिए, आपके पेपर में दो पद्यांश रहेंगे, उसमें से कोई एक ही आपको हल करना होता है। तो जो एक आप हल करेंगे उसके शुरू का और अंत का थोड़ा सा लिख लेंगे। देखिए, यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको स्पष्ट कर दूं, शुरू का और अंत का मतलब ये नहीं होता है कि जहाँ पर रेखा खींची गई है उसके शुरू का और अंत का। मैं क्या कह रहा हूँ जरा सा समझिए। देखिए, कुछ बच्चे सवाल करते हैं, क्लास में भी सवाल होता है कि सर हम जो आ, संकेत लिखते हैं वो रेखा के अंत का और शुरू का होता है या पूरे गद्यांश का होता है। तो देखिए, पूरे गद्यांश का होता है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का शुरू का और अंत का आपको लिखना होता है। ये रेखांकित से आपको कोई मतलब नहीं है, इसकी तो आपको व्याख्या करनी है। तो हमेशा आप शुरू से लेकर के डॉट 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 करके अंत का लिखेंगे। मैंने ऐसे ही लिखा, आप देख लीजिए, आप देखिएगा अभी नभ में गर्वित शुरू है और कठिन प्राण, इसको याद रखिए।
तो देखिए मैंने वही लिखा है, नभ में गर्वित डॉट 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 कठिन प्राण, ठीक है। और एक चीज़ देखिए, प्रश्न उत्तर नंबर डालने के बाद एक या दो लाइन छोड़ दीजिए, आप देखिए कि क्या अच्छा लग रहा है। जब भी नई हेडिंग शुरू हो, कोई नई बात शुरू हो, तो आप बीच में एक लाइन तो कम से कम ज़रूर छोड़िए, ठीक है। चलिए हमारा संकेत हो गया, अब संदर्भ लिख लेते हैं। तो जैसे मैंने संदर्भ बताया था वैसे ही लिखा भी है, तो आप भी मेरे साथ पढ़ लीजिए। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित हिमालय से शीर्षक से उद्धृत है। इसकी रचना कवयित्री महादेवी वर्मा जी ने की है। यह पद्यांश यह पद्यांश उनके प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ सांध्यगीत से लिया गया है और आपका संदर्भ पूरा हो जाएगा। चलिए हमारा पहला प्रश्न पूरा हुआ, अब दूसरा प्रश्न देखते हैं। देखिए दूसरा प्रश्न है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो चलिए पहले हम लोग देख लेते हैं कि रेखांकित अंश है कहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ से आपको दिख रहा होगा रेखा खींची गई है और यहाँ तक खींची गई है। अब यहाँ पर आप, आप सवाल करते हैं, आपका सवाल क्या होता है ध्यान से सुनिए। आप कहते हैं कि सर जितनी रेखा खींची गई है उतनी ही व्याख्या लिखें या पूरी लिख दें। तो चलिए मैं दोनों बातें आपको बताता हूँ। देखिए नियम से तो हमको जितनी रेखा खींची गई है उतनी ही व्याख्या लिखनी चाहिए, क्योंकि हमारा प्रश्न कह रहा है कि जितनी रेखा खींची है उतनी ही लिखिए। लेकिन कभी-कभी आपको समझ में नहीं आता, आपको लगता है कि हमारी व्याख्या अधूरी हो रही है, तो आप पूरे की व्याख्या लिख सकते हैं, लेकिन जितना रेखांकित अंश है व्याख्या में भी उतने के नीचे ऐसे अंडरलाइन कर देंगे। मैं क्या कह रहा हूँ जरा सा समझिए। चलिए समझते हैं, देख करके समझते हैं। देखिए आप, आप प्रश्न उत्तर नंबर डालेंगे। मैंने कहा देखिए जितना रेखा खींची गई है वहाँ तक का देखिए मैंने इसे अंडरलाइन कर दिया है, अंडरलाइन क्योंकि मैंने पूरी व्याख्या लिखी है ना, तो देखिए मैंने जब अंडरलाइन कर दिया इतना, तो कॉपी जांचने वाले को ये पता हो गया कि बच्चे ने इतनी व्याख्या रेखांकित की है, बाकी उसने अपनी मर्जी से कर दी है, तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए बड़े पद्यांशों में दिक्कत नहीं होती है, जितनी रेखा खींची गई है आप उतना ही लिख लेते हैं। लेकिन समस्या बिहारी का जैसे दोहा हो गया, अब उसमें दो लाइन है, कभी-कभी नीचे की लाइन में जब अंडरलाइन कर देता है तो हमको समझ में नहीं आता कि अधूरी व्याख्या हम करें कैसे, तो आप दोनों लाइन का अनुवाद लिख, व्याख्या कर दीजिए, ठीक है। लेकिन जहाँ रेखा खींची गई है उतने की व्याख्या के नीचे आप ऐसे अंडरलाइन कर देंगे। शायद आप मेरी बात को समझ गए होंगे। तो आप चाहें तो जितनी रेखा खींची गई है उतनी की ही व्याख्या लिखिए, या यदि आप पूरा लिखते हैं तो फिर अंडरलाइन कर दीजिए, ठीक है। चलिए देखिए मैंने जैसे आपको बताया है वैसे ही मैंने व्याख्या लिखी भी है, तो चलिए आप भी मेरे साथ पढ़ लीजिए।
तो नंबरिंग करने के बाद हम लोग एक लाइन ऊपर छोड़ेंगे और हेडिंग डालेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या और लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश में कवयित्री महादेवी वर्मा जी पर्वतराज हिमालय के गुणों की प्रशंसा करती हुई कहती हैं कि हे पर्वतराज हिमालय। देखिए इतना मैंने अपनी तरफ से जोड़ा है, हमारा हमारी व्याख्या अच्छी लगे मैंने इतना जोड़ा है। और आप भी हिमालय से, हिमालय से में जितने भी तीन चार पद्यांश हैं सबके आगे जोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो देखिए इतना अपने से जोड़ने के बाद आगे देखिए अब लाइन की व्याख्या है। पर्वतराज, हे पर्वतराज हिमालय, आकाश में स्वाभिमान से उठा हुआ तुम्हारा सिर किसी के भी सामने झुकता नहीं है, किंतु तुम इतने दयालु हो कि तुच्छ मिट्टी, मैंने कहा था मिट्टी को बाहर करिएगा, धूल को कोष्ठक में, मिट्टी को भी अपनी गोद में धारण किए हुए हो। तुम्हारा मन इतना कोमल है कि विश्व को अपने सामने, विश्व को अपने सामने झुका हुआ देखकर दया से पिघल जाता है और नदियों के रूप में प्रवाहित होने लगता है। तुम्हारा शरीर इतना कठोर है कि वज्र के समान कठोर आघात को भी सहन कठोर आघात को भी सहन कर लेता है। इस प्रकार तुम हृदय से कितने कोमल और शरीर से कितने कठोर हो। और आपका अनु आपकी व्याख्या भी पूरी हो जाएगी, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। ध्यान रहे कोई तीन ही आएगा, ठीक है। देखिए तीसरा प्रश्न है, उपर्युक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है। तो मैंने बताया है, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने कैसे लिखा है चलिए मैं आपको दिखा दूं। तो देखिए आप नंबरिंग करेंगे और लिखेंगे उपर्युक्त पंक्ति में मानवीकरण, कामा, अनुप्रास और विरोधाभास अलंकार है। आप किसी को पहले किसी को बाद में लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तीसरा भी पूरा हुआ। चलिए चौथा देखते हैं। देखिए चौथा प्रश्न आपसे कह रहा है कुलिश और अंक, इन शब्दों का अर्थ लिखिए। तो चलिए मैं पहले आपको ये शब्द दिखा दूं। देखिए यहाँ पर आया है कुलिश और यहाँ पर आया है अंक। कह रहा है कि इनका सरल अर्थ लिखिए। यही कारण है कि मैं आपको एक एक शब्दों का अर्थ बताता हूँ, क्योंकि कभी-कभी ऐसे प्रश्न भी आ जाते हैं। तो अब लिखेंगे कैसे वो भी जरा सा देख लेते हैं। तो देखिए आप नंबरिंग करेंगे, शब्द अर्थ ऐसे लिखेंगे और दोनों शब्द लिख देंगे और इसके बगल में कुलिश का मतलब कठोर और अंक का मतलब गोद, और ये, ये उत्तर भी आपका पूरा हो जाएगा। चलिए पांचवा प्रश्न देखते हैं।
ध्यान रहे कोई तीन ही आएगा, ठीक है। अब देखिए पांचवा है, प्रस्तुत पद्यांश में कवयित्री ने किसका वर्णन, देखिए या तो वर्णन प्रश्न में रहेगा या चित्रण, दोनों में से कोई एक हो सकता है और उत्तर दोनों का एक ही लिखना है। वर्णन चित्रण किया है तो देखिए बड़ा सरल सा है, आप कह सकते हैं कि प्रस्तुत पद्यांश में कवयित्री ने पर्वतराज हिमालय का वर्णन या चित्रण किया है। मैंने लिखा कैसे है वो भी देख लेंगे, लेकिन इसी इसी समय इस प्रश्न को भी देख लीजिए, उपर्युक्त पद्यांश का काव्य सौंदर्य लिखिए। तो चलिए दोनों का उत्तर हम लोग एक साथ देख लेते हैं। तो देखिए पांचवा प्रश्न था कि किसका वर्णन किया है, तो लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश में कवयित्री ने पर्वतराज हिमालय की महानता का वर्णन या चित्रण जैसा प्रश्न में रहे किया है, और पूर्णविराम लगा देंगे। देखिए अगला प्रश्न था काव्य सौंदर्य लिखिए, तो हम लोग नंबरिंग करेंगे। और देखिए मैंने आपको काव्य सौंदर्य बताया ही है, तो इसको अब अलग से मैं क्या बताऊं। अब यहाँ पर जो सबसे ज़रूरी चीज़ है ध्यान दीजिए, यदि प्रश्न में रहे काव्य सौंदर्य तब तो आपको सब लिखना पड़ेगा, सब लिखना पड़ेगा। लेकिन यदि प्रश्न केवल कहता है अलंकार तो फिर आप केवल अलंकार लिखेंगे, इन सबको नहीं लिखेंगे। तो आप प्रश्न को देख लीजिए कि प्रश्न ने क्या कहा है, काव्य सौंदर्य कहा है तो सब लिखिए, और अलंकार कहा है तो केवल अलंकार लिखिए। तो मेरे ख्याल से आपको बात कुछ न कुछ ज़रूर समझ में आई होगी।